Hello guys, welcome back to the new video session. अगर आप AFCAT में जाना चाहते हैं तो this video is only for you. ये वीडियो खाली और खाली आपके लिए है जो AFCAT के थ्रू एयरफोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं, जो फ्लाइंग ब्रांच में जाना चाहते हैं, जो ग्राउंड ड्यूटी टेक्निकल या फिर नॉन टेक्निकल ब्रांच को ज्वाइन करना चाहते हैं, वो लोग इस वीडियो को ध्यान से और अच्छे से और अंत तक देखिएगा ताकि सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में आपको डिटेल से जानकारी मिल सके। दोस्तों, यहाँ हम बात करेंगे ओनली सिलेक्शन प्रोसेस को लेकर, और वो भी हिंदी में। हिंदी में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप चीज़ें बताने वाला हूँ। इससे पहले मैं आपको बता दूं कि जो हमारा इससे पहले का वीडियो सेशन है उसमें मैंने आपको बताया था कि आप AFCAT के एग्जाम में 200 प्लस मार्क्स कैसे ला सकते हैं। बड़ा आसान तरीका मैंने आपको बताया था, स्मार्ट स्टडी और स्ट्रेटजी के बारे में बताया था, एग्जाम पैटर्न के बारे में और सिलेबस के बारे में बताया था। और उससे पहले जो वीडियो मैंने बनाया था उसमें मैंने आपको AFCAT notification 2 2021 के बारे में डिटेल से बताया था, कितनी पोस्ट पीसी में, कितनी पोस्ट एसएससी में रहने वाली है, टेक्निकल ब्रांच की कितनी पोस्ट है, ग्राउंड ड्यूटी की कितनी पोस्ट है, फ्लाइंग ब्रांच के अंदर कितनी पोस्ट है, फीमेल मेल कौन आवेदन कर सकता है, ये सभी बातें हमने डिस्कस की थी। अगर आप में से कोई नया है चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहा है तो वो दो वीडियो आप जरूर देख लेना, आपको डेफिनेटली हेल्प मिलने वाली है। वो दो वीडियो कहाँ से देखेंगे तो इस वीडियो के एंड में स्क्रीन के ऊपर यहाँ पर मैं शो कर दूंगा, तो आप वो आसानी से देख पाएंगे। चलिए फिलहाल हम इस वीडियो में बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसेस को लेकर। एक बड़ा सवाल रहता है सभी के दिल में कि सर ये EKT test क्या होता है। EKT test को लेकर बहुत सारे लोगों को घबराहट होती है कि ये इंजीनियर नॉलेज टेस्ट सबके लिए होता है, तो ऐसा नहीं है, ये सबके लिए नहीं होता है। किसके लिए होता है और किसके लिए नहीं होता है ये आगे जब मैं सिलेक्शन प्रोसेस को स्टेप बाय स्टेप डिस्कस करूंगा तो आपको बताने वाला हूं। चलिए अभी हम बात करते हैं वेरियस स्टेजेस की कि AFCAT में कौन-कौन से स्टेज होते हैं। तो सबसे पहले आपको पता है कि रिटन एग्जाम होता है। रिटन एग्जाम के बाद में यहाँ पर EKT आता है दोस्तों। रिटन एग्जाम के बाद में EKT आता है। ये EKT जो टेस्ट होता है ये खाली टेक्निकल ब्रांच जो ज्वाइन करना चाहते हैं उनके लिए है। जो इंजीनियरिंग कर रखा है, जो इंजीनियर्स है उनके लिए ये EKT test होता है, सबके लिए नहीं होता है। अगर आपने इंजीनियरिंग नहीं कर रखी है, आप ground duty non technical post पर जा रहे हैं तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। इसके बाद दोस्तों नंबर 2 पे आता है AFSB यानी एयरफोर्स सिलेक्शन बोर्ड का इंटरव्यू। इंटरव्यू आपको क्लियर करना होता है। इंटरव्यू के बाद में अगर आप फ्लाइंग ब्रांच ज्वाइन करना चाहते हैं, कौन सी ब्रांच, ध्यान से सुनिएगा, अगर आप फ्लाइंग ब्रांच ज्वाइन करना चाहते हैं तो आपका CPSS यानी पायलट एंट्री का टेस्ट होता है। आप किस लेवल के पायलट है, आपको पायलट का कितना नॉलेज है, ये टेस्ट यहाँ पर होता है और ये प्रैक्टिकल होता है। इसके बारे में जो लोग पायलट बनना चाहते हैं उनको अच्छे से पता भी है, ज़्यादा यहाँ पर ज्ञान देने की आवश्यकता नहीं रहेगी। इसके बाद दोस्तों आता है मेडिकल एग्जाम। मेडिकल एग्जाम के बाद फाइनल मेरिट लिस्ट जारी की जाती है। सर ये तो ख़त्म हो गया। ख़त्म नहीं हुआ है, अभी आपको चीज़ों को समझना है, रिटर्न कैसे होता है, AFSB कैसे होता है, तभी आप चीज़ें अच्छे से समझ पाओगे जब इस वीडियो को पूरा देखेंगे। अब देखिए आगे हम बात करते हैं। सबसे पहले आपका जो AFCAT का रिटर्न एग्जाम होता है इसकी, तो रिटर्न एग्जाम दोस्तों मोड होता है ऑनलाइन एग्जामिनेशन, यानी ऑनलाइन आपका CBT computer based test ये होता है। और ये कौन कंडक्ट करवाता है, तो इंडियन एयरफोर्स ही कंडक्ट करवाता है, ये खुद कंडक्ट करवाता है। इसके बाद में अगर स्कीम की बात करें तो दोस्तों दो पेपर होते हैं। दो पेपर किन के लिए होते हैं, जो टेक्निकल ब्रांच को ज्वाइन करना चाहते हैं, और जो नॉन टेक्निकल ब्रांच को ज्वाइन करना चाहते हैं उनके लिए मात्र एक ही टेस्ट होता है और वो होता है रिटर्न एग्जाम, यानी उन लोगों को EKT टेस्ट नहीं देना होता है। EKT टेस्ट खाली टेक्निकल ब्रांच के लोगों के लिए है। चलिए आगे देखिए दोस्तों, AFCAT रिटर्न एग्जामिनेशन की मैं बात करूं तो ये फर्स्ट स्टेज होता है और इसमें आपका ये मैंने आपको बता ही दिया सिलेबस क्या रहता है। देखिए यहाँ पर जो AFCAT का एग्जाम होता है इसमें 100 क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं और 120 मिनट का आपको टाइम दिया जाता है और ये 300 मार्क्स का एग्जाम होता है। 100 क्वेश्चन आएंगे, 300 मार्क्स होंगे और 120 मिनट का समय मिलेगा। और मैंने इसी एग्जाम में बताया था कि 200 प्लस स्कोर आप कैसे कर सकते हैं बड़ी आसानी से, ठीक है। तो वो वीडियो आप जरूर देख लेना एक बार अगर आपने नहीं देखा है तो। इसके बाद होता है EKT, मैंने आपको बता दिया खाली और खाली टेक्निकल ब्रांच के लिए होता है EKT, जिसमें 50 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, 45 मिनट का टाइम दिया जाता है और 150 मार्क्स का ये EKT टेस्ट होता है। दोस्तों मैंने आपको 2018 से लेकर 2021 तक की कट ऑफ डिस्कस करके बताई है। अगर आपने नहीं देखा है वीडियो तो ज़रूर देख लेना, उसमें कट ऑफ भी मैंने आपको डिटेल से बताई है, जिसमें मैंने आपको 200 प्लस स्कोर करने की बात की है ना, उसमें मैंने कट ऑफ भी आपको बताई है। ज़रूर एक बार चेक करना, आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। अब दोस्तों आगे हम बात करें कि सर ये तो ठीक है कि आपके दो एग्जाम होते हैं, जो टेक्निकल होते, टेक्निकल ब्रांच में जाना चाहते हैं उनकी EKT होता है, लेकिन सिलेबस क्या रहता है? सिलेबस एक बार फटाफट बता देता हूँ। वैसे आप लोगों को पता ही होगा कि AFCAT का सिलेबस क्या रहता है। जनरल अवेयरनेस, फिर इंग्लिश, फिर न्यूमेरिकल एबिलिटी, फिर रीजनिंग एंड मिलिट्री एप्टीट्यूड। ये आपके 4 सेक्शन होते हैं एग्जाम के अंदर। 2 घंटे का समय, 100 क्वेश्चन, 300 मार्क्स। हाँ, नेगेटिव मार्किंग रहती है, इस बात का जरूर ध्यान रखिएगा। नेगेटिव मार्किंग 1 मार्क्स की इसमें रहती है, तो इस बात का जरूर आप ध्यान रखना।
अब हम EKT की बात करें तो देखिए EKT for ground duty technical branch only. जो ग्राउंड ड्यूटी टेक्निकल ब्रांच में जाना चाहेंगे उनके लिए EKT test होगा और इसमें mechanical, computer science, electrical and electronics से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। 45 मिनट्स का टाइम होगा और ये 50 क्वेश्चन का पेपर होने वाला है और इसमें 150 मार्क्स टोटल रहने वाले हैं। चलिए दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको कट ऑफ के बारे में थोड़ा बता ही देता हूँ कि कट ऑफ जो है वो 300 आउट ऑफ 150 मार्क्स रहती है एवरेज और 150 मार्क्स ऑफ 60 मार्क्स के एवरेज कट ऑफ रहती है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद दोस्तों नंबर आता है AFSB interview का। और इंटरव्यू दोस्तों कौन कंडक्ट करवाता है? Air force selection board conduct करवाता है। ये 5 दिन के लिए इंटरव्यू कंडक्ट करवाया जाता है। इसमें 2 स्टेज होते हैं, इंटरव्यू के अंदर भी 2 स्टेज होते हैं, ध्यान से सुनिएगा, और 5 दिन तक ये इंटरव्यू चलता है। स्टेज फर्स्ट की मैं बात करूं तो ऑफिसर इंटेलिजेंसी रेटिंग यानी OIR होता है, पिक्चर परसेप्शन डिस्क्रिप्शन टेस्ट होता है। This is one day process, ये एक दिन में होता है। जो फर्स्ट स्टेज है ये एक दिन में कंप्लीट हो जाता है। स्टेज सेकंड की हम बात करें तो इसमें इंक्लूड्स इंटरव्यू, ग्रुप टेस्टिंग होती है, ऑफिसर्स टास्क होते हैं, साइकोलॉजी टेस्ट होता है और इसमें कॉन्फ्रेंस भी होती है। ये जो कार्य है ये 4 दिन तक चलता है। ये जो सेकंड स्टेज का प्रोसेस है ये 4 दिन तक चलता है और ये दोस्तों सबके लिए होता है, technical, non technical, flying branch और ग्राउंड ड्यूटी ब्रांच। इसके बाद दोस्तों हम आगे बात करें तो इसमें जो सेकंड स्टेज होता है ये ओनली फ्लाइंग ब्रांच के लिए होता है। इसमें देखिए फ्लाइंग ब्रांच वालों को क्या करना होता है, CPSS का टेस्ट होता है, यानी कंप्यूटराइज्ड पायलट सिलेक्शन सिस्टम के ऊपर टेस्ट होता है कि उनको पायलट का कितना नॉलेज है। ठीक है, और इसके बाद में दोस्तों हम बात करें तो जो लोग फेल हो जाते हैं इसमें, या जो लोग किसी एयरफोर्स एकेडमी से फेल हो जाते हैं इस पायलट टेस्ट के अंदर, उनका सिलेक्शन नहीं होता है इसके अंदर। इसके बाद दोस्तों बात करें मेडिकल एग्जामिनेशन की। देखिए सेकंड स्टेज आपका हो गया कंप्लीट इंटरव्यू, उसके बाद थर्ड स्टेज होता है मेडिकल एग्जामिनेशन, जो कि सबके लिए कंपलसरी होता है, मैंडेटरी होता है। ये कौन कंडक्ट करवाता है? Board of service medical officer. इसके प्रोसेस की बात करें तो only those candidates will be admitted to the academy who are declared fit by the medical board. जो मेडिकल बोर्ड में फिट होते हैं उन्हीं को इसमें एडमिट किया जाता है। इसके बाद दोस्तों आता है मेरिट लिस्ट का नंबर, और मेरिट लिस्ट जो है वो इंडियन एयरफोर्स के द्वारा जारी की जाती है। Combined marks of written examination and subsequent AFSB interview. Merit list जो बनती है उसमें रिटन एग्जाम के मार्क्स होते हैं और साथ में दोस्तों इंटरव्यू के मार्क्स होते हैं, और इंटरव्यू के मार्क्स और रिटन एग्जाम के बेस पर ही आपका सिलेक्शन होता है।
अब दोस्तों आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप 2021 का इंटेक 2 देने जा रहे हैं और आप 200 प्लस स्कोर करना चाहते हैं तो एक तो वीडियो मैंने बना दिया है, वो देख लेना। इसके बाद दोस्तों मैं जो आपके सेक्शन है, चार सेक्शन है, रीजनिंग, मैथमेटिक्स जो न्यूमेरिकल एबिलिटी है, इसके बाद में इंग्लिश है और जनरल अवेयरनेस है, इन चारों के बारे में डिटेल से बताऊंगा। मैं आपको ऐसे टॉपिक बताऊंगा जहां से मैक्सिमम क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कैसे आप अच्छी तैयारी कर सकते हैं, क्या आपको स्टडी मटेरियल रखना है, कौन सी बुक्स को पढ़ना है, स्मार्ट स्टडी कैसे करना है। मैं आपको एक बात क्लियर बता देता हूं, आप हार्ड वर्क बिल्कुल मत करना। अगर आप AFCAT एंट्री चाहते हैं तो बिल्कुल भी आप हार्ड वर्क मत करना, आपको स्मार्ट वर्क करना है और चीज़ों पे काम करना है जो एग्जाम से रिलेटेड होगी, ठीक है। तो आगे के वीडियो में मैं आपको डिटेल से बताऊंगा। एक बात और, आप कमेंट करके ज़रूर बताएं, आप ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें ताकि मैं जल्दी से जल्दी आपके लिए वीडियो सेशन लेकर आऊँ और उसका बेनिफिट आपको मिल सके। Thanks for watching, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। Telegram Channel जो मैंने आपके लिए बनाया है वो ज्वाइन करना बिल्कुल मत भूलना, उसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। स्पेशली AFCAT 2021 के लिए वो Telegram Channel है, इस पर बहुत सारी अपडेट्स आपको मिलती रहेगी। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।